तो साकिब लखनवी साब का एक शेर है कि जमाना बड़े शौक से सुन रहा था हमें सो गए, दास्तां कहते कहते हलो हाई, मेरा नाम पंकई जीना है और ये है वाइसनोट कैसे वाप, सिंदगी में सब ठीक टाक है न यहाँ भी सब कुछ ठीक टाक है, तो आज एक साल हो गया ताउजी को गए हुए इतना वक्त गुजर गया पर एक कमी आज भी बनी हुई है आज सुबह से ही थोड़ा कारिक्रम व्यस्तरा, हमारी ताउजी की बरसी थी आज इसलिए लोगों का आना चाना लगा रहा, जिंदगी न, हमें कभी भी कोई भी वक्त दिखा सकती है हमें बस उसके लिए तयार रहना होता है, पिसले साल में एक नौकरी में था, छुटियों पर घर आये हुआ था पाड़ों पर घर उने का फाइदा ये होता है न, कि आपकी छुटियां बड़े सुकून से गुजरती है तो हमारे घर की ठीक नीचे घर था ताउजी का बच्पन से मजा करते थे उमस से, मा बताती है कि ताउजी बहुत पहले से राजमिस्तरी का काम करते थे और जब वो हमारा घर बना रहे थे तो मैं बहुत छोटा था मैं अक्सर उनकी पीट पर बैठ जाता था वो पत्थरों पर छेनी चलाते वे मेरे संखेलते रहते थे उम्र बढ़ती गई और उनका प्यार भी मेरे लिए उतना ही बढ़ता गया मैं जब भी छुट्टी आता वो मुझे छेड़ते वे कहते और रेडियो में क्या-क्या बोलाया फिर मैं कहता बस ऐसी आपकी गपशप अरे हमने तो नहीं सुना कभी जरा हमारी बाते बताओ उनको तो हम माने ऐसा बोलते वे ताओ जी बीड़ी का एक कश उड़ा थे और दान दिखा देते उनकी दो-तिन दान थी बचे थे लेकिन मुस्कुराते वे बड़े प्यारे लगते थे पूरे गाओं में ना उनका हर किसी से एक कनेक्शन था जो मिलता उनसे उससे मजाग कर लेते मिला कर मतलब बड़ा प्रीम था उनसे पिछले साल भी हम एसे ही मजाग कर रहे थे दूसरे से महरी द्वार से आये थे कावणियों की वेश भूशा में बड़े जच रहे थे थोड़े दिर बातीं की मुझसे और बोले चोटिया बढ़ा ले अपनी मैं कल अस्पदाल जा रहा हूँ फिर मिलते हैं तो अगले दिन वो अस्पदाल के लिए निकले हमारे घर से बरेली तक जाना था उनको तकरीबन सौ किलिमेटर का सफर उन्होंने बाइक से किया शरीर की एक परेशानी से जूज रहे थे तो डॉक्टर ने कहा कि ऑपरेशन करवा ठीक हो जाएगा ऑपरेशन शुरू हुआ और उनका दर्द भी वो दर्द इतना बढ़ गया कि वो सही नहीं पाए ताव जी हमें छोड़ कर चले गए और मैंने चुटियां बढ़ा ली थी कंदे पर जब मैं उनको आखरी बार ले जा रहा था ना तो मैं उनकी बात याद कर रहा था कि चुटिया बढ़ा ले ना फिर मिलते हैं चौसर साल के उम्र बहुत जादा नहीं होती हसते खेलते था ओ जी चले गए हमें छोड़ कर अब उनकी बस यादें बची हुई है दोसना जिन्दगी के कोई भरूसा नहीं है हसता खेलता इंसान कब आपको छोड़ कर चला जाए कह नहीं सकते इसलिए किसी से नाराज़गी जगड़ा और अनबन हो जाए न तो तुरंत सुल जालो क्या पता जिन्दगी आपको माफी माँगने का भी मौका ना दे इसलिए इस बात का ध्यान रखो और अपना भी ध्यान रखो ठीक है मैं दोबारा मिलता हूँ तुमको किसी दूसरे वाइस नोट में अपना ख्याल लखना में पास है जाओ एक चप्पी का वक्ता है टाइड अलव यू अपना ख्याल लखना बाइड टेक्या